हेलो दोस्तों, welcome back to another video. आप देख रहे हैं Abid Tech चैनल, मेरा नाम है आकिब बेग। तो दोस्तों आज की हम वीडियो में बताएंगे कि आप अपने मोबाइल को, अपने टैबलेट को टीवी से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि आपके मोबाइल और टैबलेट की जो भी स्क्रीन है वो पूरी आपको टीवी पर नज़र आएगी। आप मूवी देख रहे हैं या गेम खेल रहे हैं, उसकी पूरी स्क्रीन आपको टीवी पर नज़र आएगी। तो हम इसी टॉपिक को इस वीडियो में कवर करेंगे कि आप कैसे अपने मोबाइल को टीवी से मिररिंग करवाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे पास है सैमसंग का टैबलेट है। मोबाइल और टैबलेट की सेटिंग बिल्कुल सेम ही होती है। तो मैं पहले आपको मोबाइल, मोबाइल का यानी कि टैबलेट की स्क्रीन पे दिखाता हूँ, फिर उसके बाद आपको टीवी पे दिखाता हूँ। तो पहले मोबाइल का जो सेटिंग है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये सैमसंग की स्क्रीन है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ड्रॉप डाउन पे जाना है और यहाँ पे आप देख रहे होंगे स्मार्ट व्यू। ये अलग-अलग मोबाइल में जैसे ओप्पो का हो गया या वीवो का हो गया तो स्मार्ट मिररिंग करके आ जाएगा या स्मार्ट व्यू ही होगा, लेकिन शायद लोगो अलग हो सकता है, लेकिन इसी से ही आपको जाना है इसके ऊपर। फिर इधर देखिए आप कोने में देख सकते हैं कि यहाँ पे, अ, सर्च कर रहा है, लेकिन अभी मैंने टीवी की सेटिंग नहीं करी है तो इसलिए यहाँ पे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। तो मैं आपको टीवी की तरफ दिखा देता हूँ कि क्या करना है। तो टीवी में आपको ये इंटरफेस नज़र आएगा आपकी एम आई टी वी में। ये यहाँ पे आपको जाना है, थ्री डॉट जो आपको नज़र आ रहे हैं, थ्री डॉट डॉट के पास आपको जाना है और इस पर ओके का बटन दबाना है। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ पे राइट साइड में आप देखेंगे मीरा कास्ट, मीरा कास्ट करके आपको ऑप्शन नज़र आएगा। आपको इसी ऑप्शन को खोलना है और फिर बस यहाँ पे ओपन होने के बाद आप इधर स्क्रीन पे देखेंगे तो आपको ये नज़र आ जाएगा एंड्रॉयड एम आई टी वी, ये ऑप्शन आ जाएगा। जब मी-, जब इस पे मीरा कास्ट आप ओपन कर देंगे तो आपको यहाँ पर ये नज़र आने लग जाएगा। तो आपको इसी को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे स्टार्ट now पे सिलेक्ट करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे। फिर ये देखिए आप पूरा मेरा जो टैबलेट का स्क्रीन है वो मिररिंग हो चुका है। मैं इसको ऊपर करूँगा तो वो भी ऊपर होगा, आप देख पा रहे हैं। बहुत ही आसान है दोस्तों, बहुत आसान है। और दूसरा जो सबसे ज़रूरी काम जो है वो आपको करना ही करना है, यहाँ पे आपको सब्सक्राइब का बटन दबा देना है और सिलेक्ट करके ऑल पर सिलेक्ट कर लेना है। ये काम आपको ज़रूर करना है। ये देखिए दोस्तों, मैं टैबलेट को स्क्रीन ऊपर कर रहा हूँ तो ये भी अपने आप ही ऊपर हो रही है। यहाँ तक कि आप अगर कोई वीडियो भी चलाएंगे तो ये देखिए,
हेलो दोस्तों, welcome back to another video. आप देख रहे हैं Abid Tech चैनल, मेरा नाम है आकिब बेग।
मैं इसको फुल स्क्रीन कर लेता हूँ।
आईएएस ट्रेनिंग सेंटर जो कि उत्तराखंड के मसूरी में स्थित है। आईएएस ट्रेनिंग सेंटर को एलबीएसएम के एक ही नाम से जाना जाता है।
अब मैं यहाँ पर अगर, अगर इस वीडियो की आवाज़ कम करता हूँ तो ये रिमोट से देखिए आवाज़ कंट्रोल कर सकते हैं टीवी की, और इवन आप अपने मोबाइल से भी टीवी की आवाज़ को कंट्रोल कर सकते हैं।
यह वही स्थान है जहां भारत के सभी आईएएस जैसे ऑफिसर्स की ट्रेनिंग होती है। इसके अलावा यहाँ दूसरे कंट्रीज के सिविल सर्विसेज की शुरुआती।
तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में I S की ट्रेनिंग के बारे में कुछ बात करेंगे और दोस्तों हम L P S N double A के बारे में कुछ ऐसी बात बताएंगे जो शायद आपने कभी सुनी ना।
यानी कि आप जो भी इसमें काम करेंगे वो आपकी टीवी में ऑटोमेटिकली होगा। सिर्फ वॉल्यूम आप अपने रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ भी नहीं टीवी का।
तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों यही था पूरा सिस्टम, बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको बताया। आप देख सकते हैं मैं रिमोट से बिल्कुल भी हाथ नहीं लगा रहा, सिर्फ ये कर रहा हूँ तो टीवी अपने आप ही चलेगा। मैं जो भी चलाऊँगा वो टीवी में चलेगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें बगैर बिल्कुल मत जाना, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल का जो बेल आइकन है उस बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। और कोई कन्फ्यूज़न हो, कोई परेशानी आ रही हो आपको अपना टीवी कनेक्ट करने में, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। तो चलिए दोस्तों चलता हूँ, दुआओं में याद रखना और मेरा जिक्र करना है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। कीप लविंग कीप शेयरिंग। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा एंड बाय।